हे गाइस, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कैसे आप कास्ट कर सकते हैं अपने आईपैड आईफोन की स्क्रीन को अपने पीसी पर रिकॉर्डिंग के लिए, लाइव स्ट्रीमिंग के लिए या फिर एक बड़ी स्क्रीन पे देखने के लिए, मतलब as a presentation E T C. तो there are two different ways, एक वायरलेस होता है, दूसरा होता है वायर्ड तरीका। इसकी क्या ज़रूरत पड़ी, हमें थर्टी प्लस फ्रेम्स चाहिए बिना स्पीकर के या सिक्सटी प्लस फ्रेम्स चाहिए विद स्पीकर, मतलब विद साउंड। तो कौन सा तरीका आपके लिए बेस्ट रहेगा वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं कनेक्ट कर रहा हूं अपने पीसी को वायरलेस तरीके के लिए। इसके लिए मैं सॉफ्टवेयर यूज कर रहा हूं ए पावर मिरर। ये एक वी I P version है, बट इसमें बहुत से ऐसे फीचर्स रहते हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट आप यूज कर सकते हैं, बट मैं आपको रिकमेंड करूँगा एक बार वी I P ज़रूर यूज कीजिए। तो यहाँ पे मैं कोई भी elgato या कोई भी ऐसा हार्डवेयर यूज नहीं कर रहा, कोई भी कैप्चर कार्ड, ताकि एक्सपेंसेस बढ़ जाए। तो यहाँ पे मैंने डायरेक्ट अपने आईपैड में जो स्क्रीन मिररिंग का ऑप्शन रहता है वहाँ से स्ट्रीम किया। तो अभी मैं यूज कर रहा हूँ यहाँ पे वायरलेस प्रोसेस। वायरलेस प्रोसेस के कुछ प्रॉन्स रहते हैं। पहला, फास्ट कनेक्शन आपको मिल जाता है, डायरेक्ट क्लिक करते हैं कनेक्शन, नो एक्स्ट्रा हार्डवेयर, मतलब कोई भी आपको एक्स्ट्रा यू एस बी केबल लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इजी टू कनेक्ट, मतलब इजी तो है, तुरंत कनेक्ट किया। अब कॉन्स क्या रहते हैं, इसमें लैग्स बहुत रहते हैं। दूसरा, सिक्सटी प्लस फ्रेम आपको मिलते नहीं। तीसरा बिग प्रॉब्लम सबसे बड़ी कि आपको साउंड डिले रहता है, मतलब साउंड में डिले आना ही आना है। जैसे गेमिंग गेमिंग करते हैं तो साउंड डिले आएगा तो आप लाइव स्ट्रीमिंग नहीं कर सकते। तो चलिए यहाँ पे ए पावर मिरर मैंने कनेक्ट किया, तो मैं आपको लेटेंसी वगैरह सब शो करूँगा। एक मैंने स्मॉल स्मॉल सी क्लिप डाली है स्लो मोशन में, जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि कितनी लेटेंसी रहती है आपकी स्क्रीन और जो आपकी पीसी में स्क्रीन जा रही है उसमें। तो यहाँ पे मैंने क्लॉक ऑन की हुई है दोनों देखिए डिवाइसेस में। चलिए इनको रिसेट कर लेते हैं और फिर एक बार इसको स्टार्ट करते हैं। तो इससे आपको डिफरेंसेस समझ में आ जाएंगे, सेकेंड्स में है या माइक्रो सेकेंड्स में है। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच, ये जो भी डिफरेंस है थोड़ा तीन चार एम एस का है, माइक्रो सेकेंड का। अभी देखिए स्लो मोशन में भी देख लीजिए, इसको आप स्लो करके भी देख सकते हैं, पुश करके देख सकते हैं। इसको स्टॉप कर दिया तो और देख लीजिए स्क्रीन बहुत फास्ट, बहुत फास्ट। ये वायरलेस तरीका है, अभी ये वायर्ड तरीका नहीं है। ये देखिए गेमिंग गेमिंग अच्छी हो जाती है, अगर आप रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग करना चाहते हो तो कर सकते हो, बट इशू वही आता है कि आपको लैग्स लैग्स मिलेंगे, कभी कभी आपकी स्क्रीन रुकेगी और आपकी क्वालिटी अच्छी नहीं आएगी। मैं V I P version use कर रहा हूँ तब भी। सेटिंग में जाएंगे तो आपको कुछ सेटिंग्स दिखाना चाहूँगा ए पावर मिरर की। अगर आप इंस्टॉलेशन वीडियो देखना चाह रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, नहीं तो आपको इंटरनेट पे बहुत सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी। तो यहाँ पे देखिए सेवन ट्वेंटी पी और टू के सपोर्ट करता है, बट ये वी I P version में सपोर्ट करता है टू के, और यू एस बी कंपलसरी होनी चाहिए। वायर्ड में टू के अगर आप सेलेक्ट कर लेंगे तो आपको नहीं मिलेगा। तो चलिए अब वायर्ड तरीका देखते हैं। वायर्ड तरीके में क्या है, इसके प्रोज क्या है। पहली तो ये लैग फ्री है भाई साहब, सिक्सटी प्लस फ्रेम्स और मे बी फ्यूचर में नाइन्टी प्लस भी सपोर्ट करेगा। Two K supported, no sound delay, मतलब आप हेडफोन डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं पीसी से। कॉन्स बस यही है कि हार्डवेयर आपको चाहिए एक बढ़िया सी यू एस बी केबल होनी चाहिए, और अगर आप चाहते हैं डायरेक्ट इनपुट ऑक्स बॉक्स आपको लगाना पड़ेगा, स्प्लिटर वगैरह, वैसे ये कंपलसरी नहीं है। दूसरी, आपका पीसी बहुत अच्छा होना चाहिए। पीसी कॉन्फ़िगरेशन अगर अच्छी नहीं हुई तो फिर भी ये लैग ही करेगा, दिक्कत है। चलिए अब आपको दिखाते हैं ये वाला प्रोसेस। तो इसके लिए आपको चाहिए यू एस बी केबल। मैं यू एस बी सी वाली केबल यूज कर रहा हूँ, U S B C to lightning. तो चलिए कनेक्ट करते हैं, देखते हैं। कनेक्ट होते ही एक ड्राइवर इंस्टॉल होता है आपके पीसी में, जो कि मेरा पहले से इंस्टॉल है। वो जब पहली बार आप करेंगे तो आपका इंस्टॉल होगा। ट्रस्ट करने के बाद देखिए बिल्कुल स्क्रीन आ चुकी है। और एक चीज़ नोटिस कीजिए कि जो आपकी टैब की स्क्रीन है उससे बड़ी स्क्रीन है और क्वालिटी उससे ज़्यादा है, जबकि सेवन ट्वेंटी पी सेलेक्ट है, अभी टू के सेलेक्ट नहीं है। तो यहाँ पे देखिए डॉक कनेक्टेड, मतलब is as a hardware connect है, और आपके टैब को लग रहा है कि डॉक कनेक्ट नहीं, एक डॉक आता है ना डॉक, वो कनेक्टेड है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। देखिए लेटेंसी भी अच्छी है, बहुत अच्छी, क्वालिटी तो लाजवाब है। सेवन ट्वेंटी पी वाली भी क्वालिटी देखो कितनी लाजवाब है। चलिए क्लॉक करते हैं ओपन और आपको दिखाते हैं एक बार इसमें कैसी लेटेंसी है। मैंने इसकी स्लो मोशन वीडियो भी डाली हुई है, थोड़ी लंबी वीडियो है, वो ज़रूर आप देखना कितनी लेटेंसी आती है। उसको आप पुश कर सकते हैं बीच में, पुश करने से आपको ये पता चल जाएगा कि इसमें उसमें कितना अंतर है। मैं ये स्क्रीन कास्ट मतलब स्क्रीन रिकॉर्ड करके भी वीडियो बना सकता हूँ, बट मैंने कैमरे से इसलिए बनाई ताकि आपको ज़्यादा डिफरेंसेस समझ में आ जाए। तो अभी क्या करते हैं, कुछ प्ले व्ले करके देखते हैं और भी आपको कुछ दिखाते हैं। आप क्वालिटी देख लीजिए, क्वालिटी आपको समझ में आ रही होगी। वैसे जब आप सामने से देखेंगे ना तो अलग ही क्वालिटी आपको समझ में आएगी। यू एस बी केबल कनेक्टेड है और ये देखिए यू एस बी से ही आ रहा है। तो चलिए अब आपको गेमिंग प्ले भी दिखाते हैं। ये पबजी ओपन कर दिया अपना, इससे आप डायरेक्ट लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हो। ओ बी एस में भी सेट करके आपको दिखाऊंगा। पबजी ओपन हो चुका है, इसको क्लोज कर देते हैं। अभी इसमें कुछ प्ले करते हैं। ये देखिए करेक्टर मूव कर रहा हूँ मैं, क्वालिटी आप देखिए लाजवाब, क्वालिटी भी देखिए अच्छी क्वालिटी आ रही है। मैं फ़ोन थोड़ा स्क्रीन के पास लेके जा रहा है इसलिए पिक्सल्स दिख रहे हैं, बट क्वालिटी बहुत बेहतरीन। और ये फ़ोन देखिए सेम क्वालिटी, सेम इसमें सेम इसमें, मतलब क्वालिटी अच्छी आ रही है। एक ट्रेनिंग लगा लेते हैं थोड़ी छोटी सी। I always recommend you कि आप वायर्ड तरीका यूज़ करिए, क्योंकि वायरलेस तरीका उतना अच्छा नहीं है, बट वो आपका छोटा मोटा काम रहता है तो आप उससे निकाल सकते हो, बट वायरलेस तरीका बेस्ट है, वायरलेस तरीका ही आप यूज कीजिए। ये देखिए मतलब मैं गेम भी प्ले कर सकता हूँ उस स्क्रीन को देख के, इतनी फास्ट है, मतलब इतनी लो लेटेंसी है, काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। मतलब जो भी यहाँ आ रहा गायब क्यों हो रहा है, देखिए बहुत ही अच्छा। अभी मैं आपको ओ बी एस में कैसे सेट करना है, मैंने ओ बी एस ऑन किया हुआ है, ओपन किया हुआ है और मैंने साइड में इसको लगाया हुआ है। मैंने पूरा स्क्रीन स्क्रीन सेट किया है। अगर ये इस सब आपको नहीं पता तो आप कमेंट करिए, मैं ज़रूर बताऊंगा। तो मैंने यहाँ पबजी के लिए एक ओवरले और सब कुछ सेट किया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए फ़ोन आ गया मेरा आईपैड, और ये देखिए बढ़िया से बहुत मस्त स्मूथ काम कर रहा है। अब यहाँ से भी मैं पबजी खेल सकता हूँ। चलिए पबजी ओपन करते हैं। ये देखिए पबजी ओपन हो गया और देखिए गेम में प्ले कर रहा हूँ, बिल्कुल प्रो वाली फीलिंग आ रही है। पानी देख रहे हो, पानी कितना स्मूथ है। तो ऐसे आप लाइव भी कर सकते हैं इससे।